कक्षा का द्रिश्य है, छात्र छात्राएं आपस में बातचीत कर रहे हैं, तभी कक्षा में अध्यापिका जी एक बच्चे को साथ लेकर प्रवेश करती हैं, सब बच्ची शान्त होकर अपने अपने स्थान पर बैठ जाते हैं, बच्चों इससे मिलो, यह तुम्हारा नया स पाठी है, इसका नाम है मानस, मानस सबको अपना परिचे दो, दोस्तों मेरा नाम मानस है, आज मेरा इस कक्षा में ही नहीं, किसी विद्याले में भी पहला दिन है, मतलब तुम पहले कभी स्कूल नहीं गए, पर तुम तो इतने बड़े हो, और फिर तुम्हें सीधे इस कक बताओ मानस, जी मैं दो वर्ष पहले तक कालीन बनाने वाले कार खाने में काम करता था, मुझे अपने घर परिवार के बारे में अधिक कुछ याद नहीं है, मैं चार-पांस साल का था तभी मुझे एक आत्मी ने कार खाने के मालिक को बेश दिया, तब से हर सुबर नीन ख खुलने के साथ ही मेरा काम शुरू हो जाता था, वे लोग बहुत मारपीट करते थे, कभी भर पेट खाना भी नहीं देते थे, बीमार होने पर भी काम करना पड़ता था, तुम इतने छोटे होकर कार खाने में काम करते थे, हाँ, मुझे करना ही पड़ता था, बस पढ़ने का मुझे शौक था इसलिए रात को जब सब सो जाते थे तो मैं नजर बचा कर बाहर निकल जाता था वहां से कुछ दूर एक भले आदमी का परिवार रहता था उनका बेटा जो मेरी ही उम्र का था उसने मुझे मेरा नाम लिखना सिखाया फिर दीरे दीरे थोड़ा बहुत प कार खाने से यहां कैसे पहुँचे हाँ हाँ बताओ तुम्हे उस नरग जैसे जीवन से कैसे मुक्ती मिली कैलाश सत्यार्थी जी ने अपना जीवन जोकिब में डाल कर मुझे और मेरे जैसे बहुत सारे बच्चों को वहां से छुडाया हमारे रहने खाने और पढ़ने की व्यवस्था की कैलाश सत्यार्थी यह नाम तो सुना हुआ सा लगता है अध्यापिका जी आप हमें उनके बारे में बताए ना बच्चों कैलाश सत्यार्थी सच मुच मानस जैसे हजारों बच्चों के लिए देव दूद की तरह हैं उनका जन्म 11 जन्वरी 1954 को मध्य नाम कैलाश शर्मा था फिर उनका नाम कैलाश सत्यार्थी कब और कैसे हो गया अध्यापिका जी वे 1977 में दिल्ली के एक प्रकाशन में काम करते थे जहां आरे समाज की किताबे छपती थी वहीं उन्होंने आरे समाज के संस्थापक स्वामी दयानन सरस्वती द्वारा लिख सत्यार्थ प्रकाश नामक पुस्तक पढ़ी वे इससे इतने अधिक प्रभावित हुए कि उन्होंने अपने नाम के साथ से शर्मा हटा कर सत्यार्थी लगा दिया तुम लोगों को पता है वे बचपन से ही बहुत भावुक तथा सदा आगे बढ़ कर दूसरों की सहायता कर करने को तैयार रहते थे एक बार जब वे केवल ग्यारव वर्ष के थे उन्होंने देखा कि बहुत से बच्चे किताबे न होने की कारण पढ़ी नहीं पाते उन्होंने सबजी बेचने वाले का एक खाली ठेला लिया और परिक्षा पास करने वाले बच्चों की किताबे परतिभाशाली थे, उनका परिवार चाहता था कि वे राजनीती में जाएं, परन्तु उन्हें लगता था कि समाज में बदलाव के लिए राजनीती नहीं, समाज सेवा की जरूरत है। उन्हें अपनी नौकरी छोड़ कर लगातार बच्चों का बच्पन बचाने के लिए काम शुरू कर दिया, और 1980 में व्यापक रूप से बच्पन बचाओ आंदोलन शुरू कर दिया। जो कालीन, काच, इट के भटो, पत्थर खदानों, घरेलू, बाल मजदूरी तथा साड़ी उद्योग जैसे खतरनाक उद्योगों में काम करने वाले बच्चों को मुक्त कराते हैं। संगर्ज जारी रहेगा नामक पत्रिका की शुरुवात करके उन्होंने लोगों का ध्यान बालश्रम की समस्या की ओर खीचा। अध्यापिका जी, मेरे पिता जी ने बताया था कि कैलाश सत्यार्थी जी ने 108 देशों के 14,000 संगटनों के साथ मिलकर बाल मजदूरी विरोधी विश्वयात्रा भी शुरू की थी, जुसमें शामिल होकर लाखों लोगों ने बाल मजदूरी समाप्त करने का प्रण हां रहीम, उन्होंने बिलकुल ठीक बताया अध्यापिका जी, क्या कैलाश सत्यार्थी जी की तरह के काम करना बहुत मुश्किल होता है, इसमें किसी तरह की मुश्किले तो नहीं आती यह बहुत मुश्किल होता है बच्चों केवल बहुत हिम्मत वाला इनसान ही ये सब काम कर सकता है कैलाश सत्यार थी और उनके साथियों पर भी न जाने कितनी बार जानलेवा हमले किये गए कितनी बार वे खायल हुए कितनी ही बार उन्हें डराया गया परन्तु वे कभी नहीं हारे, कभी नहीं डरे, कभी नहीं रुके और लगातार बच्चों के लिए संघर्ष करते रहे जी अध्यापिका जी, मुझे भी मेरे भाई साब ने बताया था कि उन्होंने भोपाल गैस्त राजदी में भी राहत अभियान चलाया था वे अब भी ग्लोबल मार्च अगेंस चाइड लेबर यानि बाल्श्रम के खिलाफ वैश्विक अभियान के अध्याक्ष है हाँ मंदीत, उन्होंने सही बताया अध्यापिका जी, क्या उनके महान संघर्ष भरे कारियों के लिए कोई पुरसकार भी मिले है हाँ पुर्णिमा, वर्ष 2014 के नोबिल शांती पुरसकार के साथ-साथ उन्हें राष्ट्रिय और अंतराष्ट्रिय अस्तर के बहुत से पुरसकार मिल चुके है क्योंकि उन्होंने बच्चपन बचाओ आंदोलन की स्थापना के बाद से अब तक 144 देशों के 83,000 से अधिक बच्चों के अधिकारों की रक्षा के लिए कारी किया है अध्यापिका जी, आप मुझे पढ़ाएंगी, तो मैं भी बड़ा होकर सत्यार्थी बनूँगा संसार से बालश्रम मिटाने के लिए खूब पढ़ूँगा संसार के सब बच्चों को साक्षर बनाने के लिए अपना जीवन समर्पित करूँगा आओ दोस्तों, हम सब सत्यार्थी बनें पूरी कक्षा, एक स्फ़र में हाँ हाँ, हम सब सत्यार्थी बनेंगे बालश्रम मिटाएंगे, सब को साक्षर बनाएंगे शब बाश्मेरी बनाएंगे